डिस्प्ले पे आप लाइव प्रूफ देख सकते हैं, हमें कीवी का Axis bank credit card approve कर दिया गया है एंड इस credit card से हम इंस्टेंट जो है UPI ट्रांजेक्शन्स कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, गो कीवी की तरफ से आने वाला Kiwi Axis bank credit card Bharat का पहला रुपे नेटवर्क पे चलने वाला एंड UPI पे चलने वाला credit card है। इस credit card में खास बात क्या है कि इस credit card को हम अपने फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम जैसे UPI ऐप्स के साथ लिंक कर सकते हैं एंड डायरेक्ट किसी भी दुकान पे जाके उसका क्यूआर कोड स्कैन करके अपने credit card से उनके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। सो इस credit card के लिए आपको कैसे अप्लाई करना है, कैसे आपका ये credit card अप्रूव होगा, इस वीडियो में हम आपको लाइव करके दिखाएंगे। उससे पहले आप कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जान लीजिए। ये credit card वर्चुअल रूप से आपको मिलेगा, जिसका नंबर वगैरह आपको इंस्टेंट मिल जाएगा एंड इंस्टेंट ही आपका credit card जनरेट भी हो जाएगा। एंड साथ में आप जितने भी खर्च करोगे इस credit card से उसका एक परसेंट का कैशबैक भी आपको मिलेगा एंड हर पचास रुपए के खर्च पे आपको दो कीवी पॉइंट्स भी मिलेंगे। एंड ये credit card एक्सिस बैंक के साथ टाई अप करके बनाया गया है। चलिए अब देखते हैं कैसे आपको इस credit card के लिए अप्लाई करना है। दोस्तों, Kiwi Axis bank credit card apply करने के लिए आपको हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में kiwi credit card apply का लिंक मिलेगा। उस लिंक पे आप क्लिक करेंगे, देन आप यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ से आप कीवी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। ऐप डाउनलोड करने के बाद सिंपली आप जब ऐप को यहाँ पर ओपन करेंगे, देन आपसे कुछ परमिशंस मांगे जाएंगे। स्टार्टिंग में सभी परमिशंस को आप यहाँ पर अलाउ कर लेंगे। सभी परमिशंस को अलाउ करते ही यहाँ पर आपके सामने कीवी का जो बेनिफिट्स है credit card का, वो सारे यहाँ पर डिस्प्ले पे देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है एंड यहाँ पर आपको नीचे लॉगिन का बटन देखने को मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपको अपना कंप्लीट मोबाइल नंबर फिल करना है, जो भी आप credit card से लिंक करवाना चाहते हैं। देन नीचे गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। अभी आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर फिल करेंगे, वेरीफाई एंड कंटिन्यू, या फिर आपका ओटीपी ऑटोमेटिक भी डिटेक्ट हो जाएगा एंड यहाँ पर नेक्स्ट पेज में आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट पेज में आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर आपको kiwi credit card apply करने के जो स्टेप्स है आपको दिखाए जाएंगे। पहले स्टेप में आपको पैन कार्ड का डिटेल देना है, फिर आपको credit card का अप्लाई होगा, देन उसके बाद आपका केवाईसी वेरिफिकेशन होगा एंड फाइनल स्टेप में आपका credit card मिल जाएगा। प्रोसेस को स्टार्ट करने के लिए नीचे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपको अपना कंप्लीट पैन कार्ड का नंबर फिल करना है, देन इस बॉक्स पे आपको टिक करना है एंड उसके बाद यहाँ पर नीचे कंटिन्यू बटन पे आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में आपके पैन कार्ड पे आपका क्या नाम है वो यहाँ पर फिल करके कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद आपके दिए गए डिटेल्स को एक बार वेरीफाई किया जाएगा एंड फिर नीचे आपको यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आप क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है, जो नाम आप यहाँ पर भरेंगे वही नाम आपका credit card पे प्रिंट होगा एंड उसके बाद आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपको अपना complete date of birth fill करना है। यहाँ पर आप डेट भरेंगे, यहाँ पर मंथ भरेंगे एंड यहाँ पर ईयर भरेंगे एंड उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। अगले पेज में आपको आपका जेंडर बताना है, आप मेल फीमेल जो भी हैं अपने हिसाब से आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाता है आर यू मैरिड, अगर आपकी शादी हो गई है देन आप मैरिड सेलेक्ट करेंगे, वरना आप नो I am single को सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपको अपने कंप्लीट मदर का यानी माता का नाम फिल करना है, देन यहाँ पर फादर का नाम फिल करना है एंड उसके बाद नीचे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पर आप अपना कंप्लीट ईमेल आईडी फिल करेंगे, फिर नेक्स्ट, फिर यहाँ पर आपको आपके मेलिंग एड्रेस का पिन कोड फिल करके नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में आपने जो भी मेलिंग एड्रेस का पिन कोड डाला है उस एड्रेस को यहाँ पर कंप्लीट आपको फिल करना है।
पिन कोड भरने से पहले एक बात का आप ख्याल रखेंगे कि आप कोई गांव का या फिर लोकल एरिया का पिन कोड ना डालें, आप किसी पॉपुलर जगह का पिन कोड डालें ताकि वहां पर credit card का जो सर्विसेबल एरिया है उसके अंडर आ जाए। तो पहले बॉक्स में मेलिंग एड्रेस के अंदर कंप्लीट अपना एड्रेस फिल करेंगे। फिर दूसरे बॉक्स में यहाँ पर आप कंप्लीट गाँव का नाम या फिर गली का नाम या फिर कॉलोनी का नाम फिल करेंगे। एंड उसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट का बटन मिल जाएगा, इस पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि जहाँ पे आप अभी फिलहाल रहते हैं वो एड्रेस पे आपका घर रेंट पे है या फिर ओन्ड है, यानी खुद का है, या फिर आप पेरेंट्स के साथ रहते हैं या फिर किसी और तरीके का घर है। तो यहाँ पर अपने हिसाब से अपने घर का टाइप आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपसे आपका इंप्लॉयमेंट डिटेल पूछा जाता है। अगर आप कोई जॉब करते हैं then I am employed select करेंगे। अगर आप कोई बिजनेस करते हैं या फिर खुद का काम करते हैं तो आई ओन अ बिजनेस को सेलेक्ट करेंगे। फिर नेक्स्ट पेज में यहाँ पर कंप्लीट अपने बिजनेस का नाम फिल करेंगे एंड उसके बाद नीचे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको बताना है कि आपका एक्सपीरियंस बिजनेस में या फिर काम में पिछले कितने सालों से है। तो यहाँ पर जितने साल से आप काम कर रहे हैं वो ईयर यहाँ पर स्क्रॉल करके आप सेलेक्ट करेंगे। सपोज कि पाँच साल से मेरा एक्सपीरियंस है तो मैं यहाँ पर पाँच साल सेलेक्ट करूँगा एंड then नीचे नेक्स्ट बटन पे यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज में आपसे आपके बिजनेस का टाइप पूछा जाता है। अगर आपका बिजनेस प्राइवेट है देन प्राइवेट लिमिटेड सेलेक्ट करेंगे, खुद का है देन सोल प्रोप्राइटरशिप सेलेक्ट करेंगे एंड पार्टनरशिप में है देन आप पार्टनरशिप फर्म को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पेज में आपको बहुत सारे बिजनेस के ऑप्शंस दिखेंगे। आपका जो बिजनेस है इनमें से किस टाइप का है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको information technology, agriculture, real estate और भी बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। अपने हिसाब से आप अपना बिजनेस सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रोफेशनल सर्विसेज का भी ऑप्शन मिलता है। अगर कोई भी समझ में नहीं आता है देन आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको अपने ऑफिस का पिन कोड सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपने पहले जो पिन कोड डाला था अपने मेलिंग एड्रेस में वो वाला पिन कोड आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। देन नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पर दोबारा से आपका एड्रेस मांगा जाएगा तो कंप्लीट अपना जो ऑफिस का एड्रेस है यहाँ पर फिल करेंगे या फिर आप अपना मेलिंग एड्रेस यहाँ पर फिल कर देंगे। एंड उसके बाद नीचे यहाँ पर नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपसे आपका ईयरली इनकम पूछा जाता है। आप एक साल में कितने पैसे कमा लेते हैं वो अमाउंट आपको यहाँ पर डालना है। कम से कम यहाँ पर आपको मिनिमम अमाउंट तीन लाख साठ हज़ार डालना है एंड उससे ऊपर का डालना है, तभी आपका एप्लीकेशन आगे बढ़ पाएगा। तो यहाँ पर आप अपना ईयरली इनकम डाल के एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन बताना है। आप ग्रेजुएशन से नीचे पढ़े हैं देन अंडर ग्रेजुएट को सेलेक्ट करेंगे। ग्रेजुएशन के लिए ग्रेजुएट को सेलेक्ट करेंगे या फिर आप पोस्ट ग्रेजुएट को सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी आपके सामने कंफर्मेशन पेज खुल करके आ जाएगा। अभी तक आपने जितने सारे डिटेल्स दिए होंगे सारे डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। आपको एक बार डिटेल्स को मैच कर लेना है। अगर आपको लगता है कि कोई डिटेल गलत है तो यहाँ पर आपको बगल में पेंसिल का आइकन मिलेगा। इस आइकन पे क्लिक करके आप डिटेल्स को एडिट भी कर सकते हैं। अगर सभी डिटेल्स सही है तो आपको यहाँ पर नीचे आना है एंड यहाँ पर आपको एक टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स दिखेगा। इस बॉक्स पर टिक करके सबमिट विथ ओटीपी पे क्लिक करेंगे। अभी आपके मोबाइल नंबर पे एक्सिस बैंक के द्वारा एक फाइनल ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आप यहाँ पर फिल करेंगे and then verify and continue पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ओटीपी वेरीफाई कर देते हैं आपका जो एप्लीकेशन है वो प्रोसेसिंग में चला जाता है एंड आपके डिटेल्स को एक बार वेरीफाई किया जाता है। जैसे ही आपका डिटेल्स वेरीफाई हो जाता है उसके हिसाब से अगर आप credit card के लिए एलिजिबल होते हैं देन आपका credit card अप्रूव हो जाता है।
एंड कीवी का जो डैशबोर्ड है आपके सामने खुल करके आ जाता है। फ्रंट पे ही यहाँ पर आपको आपका credit card देखने को मिल जाता है एंड credit card का जो भी नंबर है यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इस पर एक बार आप क्लिक करेंगे तो आपका credit card का नंबर, आपका जो सीवीवी है एंड एक्सपायरी डेट है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। आप इस credit card के नंबर का यूज़ करके डायरेक्टली फ़ोनपे, गूगल पे जैसे UPI ऐप्स में अपने credit card को लिंक कर सकते हैं एंड डायरेक्टली किसी भी मर्चेंट क्यूआर कोड पे स्कैन करके डायरेक्ट उसके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। यहाँ पर भी नीचे आपको एक स्कैनर का ऑप्शन दिया गया है, अगर आप credit card से डायरेक्ट स्कैन पे करना चाहते हैं देन इस पर आप क्लिक करेंगे एंड उसके बाद आप जो है किसी भी मर्चेंट अकाउंट को स्कैन करके आप जो है डायरेक्टली अपने credit card से उसके अकाउंट में पेमेंट कर पाएंगे। एंड आपके जो credit card का लिमिट होता है वो फाइनली आपको इस ऐप के अंदर ही देखने को मिल जाता है एंड आपको मैसेज में भी एंड ईमेल पे भी सेंड कर दिया जाता है। इतना ही नहीं, आप अपने बैंक अकाउंट को भी डायरेक्टली यहाँ पर लिंक कर सकते हैं, लिंक बैंक अकाउंट पर क्लिक करके एंड डायरेक्टली यहाँ से भी आप अपने बैंक अकाउंट के साथ UPI यूज़ कर सकते हैं एंड किसी को भी स्कैन पे करके पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर नीचे आपको रिवार्ड्स का भी ऑप्शन मिलता है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप जो भी credit card से ट्रांजैक्शन वगैरह करेंगे उस पर जो भी आपको रिवार्ड मिलेगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। डायरेक्टली यहाँ से आप रिवार्ड को क्लेम भी कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप जो है kiwi Axis bank credit card को बनवा सकते हैं। सारा प्रोसेस मैंने आपको लाइव करके दिखा दिया है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, इस पर कमेंट कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।